हेलो दोस्तों नमस्ते मैं अपने चानल पे आप सब का स्वागत करती हूँ दोस्तों हसते रहिए मुस्कुराते रहिए पॉजेटिव रहिए पॉजेटिव सोचिए पॉजेटिव रहेंगे सफलतावस्य मिलेगी आप सब स्वास्त होंगे अपने लाइप में आगे बर रहे ह तो सच में ये कैसा एहसास था क्या ये ट्रू लब फिल किये थे या पिर यूही आपसे अट्राक्शन था तो आप दोनों की जो फर्स टाइम मुलाकात हुई उसकी एनर्जी है डियर ठीक है पास्ट में क्या आप लोग फिल कर रहे थे एक दूसरे के लिए और करेंट परसंट में आपके परसंट की क्या एनर्जी क्या आपसे टू लब फिल किये थे क्या यह इन्हें ऐसा एहसास हुआ था आपको लिखा कि आप उनके लिए खास हो या यूहीं फ्लाटिंग किये थे दियर तो चलिए यह कैंडिल बैक्स रेडिंग है ठीक है यह आल साइन के के लिए है मेल फीमेल मैरेड और मैरेड इसब्बक के लिए है जिसको जिस पर क्रस है वो भी देख सकते इस वीडियो को यह मेल फीमेल मैरेड और मैरेड इसब्बक के लिए ठीक है तो चलिए वीडियो को पॉजेटिव होकर ध्यान से सुनिए और अपने परसंट को लेकर स प्रेसे देना चाहते हैं उनकी ट्रू फिलिंस को कैच किजिए और इंटुशन को फॉलो किजिए ठीक है इंजल्स काइट किजिएगा इस्पृरिट काइट ऑल आर्के इंजल्स कृष्ण को विंद्रादे कृष्ण रादे कि सिव शक्ति ब्रमान की शक्ति गाइट किजिएगा देखिए डियर कुछ वीवर्स के लिए है कि आप अपने पर्सन को बिल्कुल नहीं जानते थे ठीक है बिल्कुल आपकी पहचान नहीं थी ठीक है और जब आप एक दूसरे से मिले आप से पहले आपके परसन को आहसास हुआ आप जब मिले, जिस दिन मिले, जिस टाइम पे मिले ये कहीं न कहीं God की blessing थी, ये आपका किस्मत में आपके परसन से मिलना लिखा था डियर ठीक है यह उस वक्त एनरजी है जब आप मिले थे उस वक्त divine timing थी जब आप दोनों मिले यह सब planning थी universe का God का डिया ठीक है कि आप दोनों एक दूसरे से मिलो ठीक है लेकिन यहाँ पे जब आप एक दूसरे से मिले first time तो आप से ज़्यादा आपके person को एहसास हुआ आपको वो डिवाइनिंग टाइम थाड़ी है देखिए ये मुझे spiritual connection लग रहा ठीक है ये एक spiritual connection लग रहा है या twin journey में हो या soulmate journey में हो पहली बार देखते ही उन्हें एहसास हुआ dear आपके person बचपन से ही उनमें एक ऐसी energy थी कि सब कुछ होते हुए भी खुद को अकेला समझते थे ठीक है और आपको देखते ही उन्हें अंदर से एक ऐसी positive energy सा फिल हुआ कि उन्हें लगा कि हाँ कुछ खास है एक ऐसा एहसा एहसास है जो उनके लिए है बहुत ही deep connection फिल कर रहे थे यह फिर भी यह काफी सोचे आपको लेकर काफी आप पर नजर रखें यह आपसे मिलने के बाद बहुत ज़्यदा spike कियें आपको आप एक दूसरे को देखते ही कुछ न कुछ आपको ऐसा एहसास हुआ दोनों को एक ऐसी energy फिल हुई कि जैसे लगाना थे उस वक्त दोनों का दिल कहीं न कहीं टूटा हुआ था या आप उस energy में थे या फिर आपके person भी उस energy में थे जहां से वो move on करना चाह आते थे तो यहां पर दोनों एक दूसरे के energy को mirror कर रहे थे first time मतलब दोनों की एक होसी positivity की खुद की peace की खुद की प्यार की खुद की लिए कुछ आप मनी मन ढून रहे थे और अचाना आप दोनों की मूलाकात हुए देखे दियर यहां पे energy आ रही है कि आप अचानक से मिल कर आप सकफना हाथ हो ठीक है त्रेबल में मिले हो फ्लाइट में मिले हो पार-टी में get together में और मुझे लग रहा रहे है को लेज हो कॉलेज भी मुझे दिख रहे हैं ठीक है या पर आप परहाते हो या पिर कुछ भी है या परते हो या परहाते हो ऐसी एनरजी है फ्लाइट में ट्रेवल में डियर ऐसी एनरजी है और अचानक से आप दोनों की मुलाकात हुई उसमें मैं देखनें कहीं न कहीं दोनों का दिल टूटा हुआ था आप भी परसान थे और आपके परसन भी बहुत ज़्यादा परसान थे एक अकेला पन आप में भी था और आपके परसन में भी था या आपके साथ किसी ने चिट किया है या आपके परसन के साथ किसी ने धोखा दिया लेकिन कहीं न कहीं उस बक्त वो पेन से गुजर रहे थे जब आप मिले दियर इसलिए आपको देखते ही उन्हें ऐसा एक एहसास हुआ ऐसी पॉजिटिव इनरजी उनके पास आई की कुछ रहते ये गलत सही का भी डिसिजन लेना चाह रहे थे कि ये गलत है बट ऐसा नहीं हुआ डियर किस्मत में यह लिखा था डियर ठीक है एक ऐसी एनरजी आई कि सच में वो जैसे एक बचपन में अपने फैमली के साथ मदर के साथ जैसे अपना टाइम स्पेंट किया करते थे वैसी एनरजी उन्हें एहसास हुआ आपको दिखते ही डियर उस वक्त यह बहुत परसान थे पेंफूल एनरजी थी उस वक्त डियर और किसी सी से यह बाहर निकलना चाहते थे खुद को बंधा हुआ फिल कर रहे थे और उनके लाइप में कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा था वो किसी चीज से मुवाउन करना चाहते थे और यहां आपकी भी एनरजी एडियर कि आप भी कहीं न कहीं उस वक्त दर्द पेंड में थे और कहीं न कहीं टूटा हुआ फिल कर रहे थे एक अंदर से आवाज आ रहा है थी खुद के लिए खुद के प्यार के लिए आपको कोई प्यार करें आपको कोई सम्मान करें आपको कोई समझें यह आपकी एनरजी थी और यहां पे दोनों मिरर कर रहे थे ठीक है एक spiritual connection होता है डियर अभी की current energy में आपके person खुश नहीं है डियर क्योंकि current energy के अभी तो बात मैं नेक कर रहे थी लेकिन देखिए यह बूज गया current energy में बता देती हूं डियर current energy में आपके person अभी थोरा सा उतार चरहों में stuck की energy है थोरा सा वो अच्छा फिल नहीं कर रहे डियर यह candle भूजिने का मतलब है डियर कि कहीं न कहीं अब मुझे present में current energy बतानी चाहिए ठीक है तो यह अभी के energy में आपके person आपको बहुत miss तो कर रहे हैं डियर और कहीं न कहीं आपको लेकर बहुत जादा काफी सोच रहे हैं कि क्या करूं कैसे करूं समझ में नहीं आ रहा हो सकता डियर कि आप बात नहीं कर रहे हों गुसा कर आपके partner ने आपको ब्लॉग कर दिया यह energy निकल कर आ रही है या फिर call receive नहीं कर रहे है या फिर आपको call न कभी भी खुछ से कॉल मैसेज नहीं कि जब इनरजी आपको ब्लॉक करके रखा हुआ है कोई उधर से आपको डिसीजन नहीं सुना रहे हैं तो कभी मत करना क्योंकि आपको ही दुख पहुचेगा आपको ही पेन होगा डियर तो करेंट इनरजी में आपके परसन अभी उधास है आपको लेकर सोच रहे हैं डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं आपसे मिल नहीं पा रहे हैं स्टक वाली भी एनरजी है और ये कुछ न कुछ आपके लिए सोच नहीं डियर कि करूं तो क्या करूं कैसे आपको मनाओ आपके दि Current energy में यहां fighting भी चल रही है घर में उडास है लेकिन फिर भी ये ins करनी की कोशिस कर रहे है ताकि वो disturbed ना हो balance में रहें ये कुश से balance करनी की कोशिस कर रहे है फैंबली थर्ट पार्टी बच्चों भाई बेहनों के साथ आप कुछ ना कुछ यह manage करने की कोशिस कर रहे हैं ताकि यह खुस रहे हैं और यह decision ले सके current energy में यह energy है लेकिन आपको यह miss कर रहे हैं तो चलिए यह थी current energy में और past में फिर मैं आती हूँ यह जिस situation में आपके person आपको छोड़ गएं कर गएं move on क्या उस वक्त पताए डियर क बहुत कुछ आ गया था आपके आने के बाद ठीक है success awareness अच्छी name फिम इनकी जूरने लगी और यह society समास से डरने लगे क्योंकि आपके person जिद्दी भी थे हैं भी आज भी हैं और यह आपको लेकर काफी आपके बारे में जानकारी ली social media पे चेक किया आपके बारे में जान पर अचानक से आप तोनों बहुत कड़ीबाए और उन्हें फिल होता गया और बहुत कड़ीबाए दिया फिर अचानक से third party की entry होती है mother हो या marriage हुई हो या कोई तिसरा और हो अचानक से आपके life में कोई तिसरा आया जिससे आप दोनों की दुरिया बढ़ना शुरू हो तो यह आप से दूर जाने लगे ठीक है लेकिन यह होना था क्योंकि आपको अपने ओपर फोकस करना था इसलिए ठीक है लेकिन दियर उस वक्त भी आपको बहुत ज़्याद स्पाई किये आपके face को देखना आपके बारे में जानकारी लेना काफी आपके बारे में सोचा तब यह निर्णे लिए दियर और यह आपके कड़ीव है आपने बहुत मदद की बहुत हेल्प किया लेकिन जैसा आपने ह 100% दिया उन्होंने कुछ भी नहीं दिया आपसे एनरजी चुराई आपसे फिजिकल हुए आपसे प्यार लिया आपकी घर में टेंसन डिप्रेशन उनके वजह से आया अगर आप मैरेड हो तो परसानिया बढ़ी पैरेंट्स हैं तो परसानिया बढ़ी आप कहीं मैरेज नह आने के बाद यह काफी सोचे दिया लेकिन उस वक्त प्योर लब था प्योर अट्रैक्शन था आप उनके लिए खास थे यह एनरजी उनके साथ पिक हो रही थी दियर उन्हें लग रहा था दियर कि आप उनके लिए कुछ खास हो उनके शरीर का एक हिस्सा हो अजब सी मतलब उनके अजब सी फीलिंग्स हुई आपको देखते ही जबकि यह फ्लाटिंग नेचर के इंसान है लेकिन इतना किसी के सामने यह जुगते नहीं है यह अपने आपको बहुत ही इगोिस्टिक इंसान समझते भी है भी ठीक है लेकिन आपके बारे में उस वक्त बहुत डिप कन बारा मिलना उस वक्त ऐसी एनर्जी उने लगी तो यह उस वक्त आपके परसन के इनर्जी यह थी कि आपको बहुत ही प्यार मतलब प्यार से उन्हें आप अपनी आकर्सित किये ठीक है लेकिन फिर जैसे जैसे आपके कड़ीवाई डियर आपसे फेस किये ठीक है उनके पार्टी की एंट्री हुई आप दोनों को अलग करने की ठीक है जैसे जैसे आपके मतलब कड़ीवाई वो धीरे-धीरे आपको समझने लगे लिए उस वक्त देखे लिए यह बच्पन से अब तक एनर्जी में आपके परसन के उपर बहुत ही रिस्पॉंसबिलिटी रही है बडन रहा है प्रेशर रहा है और यह इंसान इगोस्टिक है तो थोड़ा सा इनकी सोच जो है उँची है दियर उडान भरने वाली है ठीक है धीरे-धीरे यह प्यार कम नहीं बोलेंगे दियर क्योंकि यह प्यार कमता नहीं है यह खुद को आपसे दूर करना शुरू कर दि दियर आपने इनको स्पाइक किया ठीक है और आप इनके पीछे पर गए आप बहुत इमोशनल होने लगे लेकिन यह परसन उस वक्त इमोशनल नहीं थे ठीक है जब बहुत जिदा आप इमोशनल थे रो रहते तरप रहते आप इसे बिंतिक कर रहते कि मेरा साथ दो मुझे मुझे तुम्हारे साथ मैरेज करनी है तो यह कही ने कहीं बात को टाल रहे थे जैसे लगा आपने क्या मांग लिया तब इनका रूतवार नेम फेम अच्सी पसनाल्टी में निखार आने लगा दियर और इनके मन में सोसाइटी समाज फैमली का डर होने लगा दियर और यह आपको छोड कर गए तब इनके लाइफ में कोई तिसरा आया या फिर इनकी मैरेज हुई या फिर कोई तिसरा आया थट पाटी या फिर मदर इशू यह तीन इशू इनके लाइफ में आया जिससे आपको अलग किया गया दियर लेकिन आज भी आपको समझते हैं डियर इनके life में कितनी भी परसानिया क्यों ना आ जाए इने कोई फर्क नहीं परता है लेकिन ये खुद को रोकते भी है दिया इस energy में मैं देख रहे हैं कि कहीं न कहीं आज present में भी आप दोनों एक दूसरे के लिए फिल करते हो एक दूसरे के बारे में समझते हो लेकिन आपने जो दिया है वो कभी ये भूल नहीं सकते हैं ये सिर्फ प्लानिंग करते हैं बार बार ये decision लेना चाहते हैं और ये पीछे चले जाते हैं डियर सामने responsibility, burden, परसानी आती है और आज की energy है डियर कि आपके person की energy में उतार चड़ाओ है stuck की energy है ठीक है ये आपके बारे में सोच रहे हैं ये होता ना मिला जुला कर चलना अगर family है, third party issue है तो कहीं न कहीं ये खुद को balance कर रहे हैं ये गुसे की भी energy है ठीक है, fighting की भी energy है लेकिन ये उन चीजों से भी दूर जा रहे हैं जगरे ना हो, fighting ना हो, परसानिया ना बढ़े अगर third party के साथ रह रहे है, family के साथ रह रहे है तो ये कटा कटा रह रहे है लेकिन फिर भी ये manage कर कर चलना है कि कोई परसानी ना हो क्योंकि ये नहीं चाहते हैं खुद को परसान करना अगर आपके partner के बच्चे हैं तो बच्चे इनकी कमजोरी है, dear कुछ भी हो जाए, बच्चे को ये नहीं चोड़ सकते हैं लेकिन ये खुल कर आज भी आपको decision नहीं दे रहे है आपसे यहाँ पे attraction हो रहा है, ठीक है आपसे ये मिलना चाहते हैं ये कोसिस कर रहे दिये, present में लेकिन ये decision नहीं ले पा रहे है और ये decision आपको नहीं सुना पा रहे है और आपकी energy है कि कुछ भी हो मुझे commitment चाहिए या marriage की बात चाहिए हो सकता है कि आपके गर में, present में marriage की बात चल रही हो parents कुछ ऐसी बात रखे हो जिससे आप disturb हो energy में उतार चड़ा हो हुई है और आपको लग रहा है कि मैं अपने person से बात करूँ उनको सारी सच्चाई बताओ कि मेरे साथ क्या हो रहा है आप बहुत ही अपने person को feel कर रहे हो बहुत ही feel कर रहे हो और आप दिल से चाहते कि मैं call message करूँ लेकिन ये इनसान अभी भी अभी भी आप कहोगे कि आपको commitment देंगे तो अभी ये energy मुझे बिल्कुल नहीं दिख रही है ये कोई decision अभी नहीं ले रहे है current energy में ठीक है क्योंकि energy change होती है हर पल हर समय हर मिनट पर change होती है तो अभी के लिए ये dear change तो नहीं हो रहे है लेकिन बहुत ही अच्छा connection feel कर रहे है dear आप से देखिए इस ट्रक वाली energy तो है dear ठीक है ये स्ट्रक वाली तो energy है ठीक है देख रहे हैं दो heart से बहुत खुबसूरत बना है one or two ठीक है देखिए connection बहुत ही deep feel कर रहे हैं लेकिन फिर भी distance है आप दोनों में हाट से बना है देखो आपके लिए दिल है अकेला पन है distance दिख रहा है one or two कितना भी कडीव आना चाहें नहीं आ पा रहे हैं आप देखो खुबसूरत सा heart से बना है दो आप से deep connection feel कर रहे है दियर ऐसा नहीं है deep connection feel कर रहे है तो दियर मुझे लग रहा है यहाँ पर मुझे क्यों energy यह pick हो रही है दियर कि आपके partner आपके तरफ अगर call message करते हैं बात करते हैं तो हो सकता है दियर कि 8 minute भी हो सकते हैं ठीक है 8 घंटे भी हो सकते हैं ठीक है कुछ बिल्कुल stuck energy में बिल्कुल no contact situation में दियर तो 8 week भी हो सकते हैं ठीक है 8 week हो सकते हैं कुछ के लिए 8 week भी है दियर 8 की energy है ठीक है तो दियर इनका मोड में उतार चड़ा है किसी के परसन अचानक से कॉल कर सकते हैं किसी के परसन अभी माइंड में ये प्लानिंग करते हुए दिख रहे हैं और ये आपके तरफ कप लेकर आपके तरफ बढ़ना चाहते हैं ये कापी सोचेंगे डियर ठीक है ये काप लेकर आपके तरफ बढ़ना चाहते हैं ये प्लानिंग कर रहे हैं ये काप लेकर आपके तरफ बढ़ना ठीक है एक कनेक्शन फिल कर रहे हैं अभी अकेला पन है डिस्टन्स है आप में और अभी अकेले है तो ये डियर कभी भी किसी समें आपके तरफ call message कर सकते हैं, ऐसी energy है, लेकिन अभी की energy में है, कि उतार चड़ाओ की energy है, ठीक है dear, ये उतार चड़ाओ की energy है, लेकिन आपको ये दिल दे चुके है सनम, वाली बात है, कहां जाएंगे, दो hearts अब आप देख रहे हो, तीन है dear, 1, 2, 3, देखा आपने, 1, 2, 3, आ रहे हैं, लेकिन ये इंसान चुप भी नहीं बैठे हैं, ये social media पर आपको spike कर रहे हैं, आपका Instagram होगा, Facebook होगा, या फिर आपकी कोई channel होगी, YouTube channel कहीं खुल रखा होगा, ये कहीं न कहीं dear, आपको बहुत ज़्यादा spike कर रहे हैं, आप कर कह रहे हो, क्योंकि इनको chant भी नही ले रहे हैं, ठीक है, लेकिन आपके लिए देखिए, कितना heart से बना है, stuck वाली energy है, cup लेकर आपके तरफ बढ़ना चाहते हैं, और फ़र आपको करेंगे dear, मुझे लग रहा है, 8 गंटे या 1 week dear, ठीक है, मुझे लग रहा है, किसी के लिए 8 week हो सकता है dear, क्योंकि ये बहुत समझ कर आपके तरफ बढ़ेंगे, तो ये energy आपके person किये dear, तो ये past present की energy थी dear, कि आपके partner आपसे प्यार करते थे, तो सच में उस वक्त आपके लिए बहुत कुछ थे, आज भी feel करते हैं, लेकिन सही समय का अब वो इंतिजार करें, लेकिन आपके लिए एक cup offer करना चाहते ह बहुत अच्छी energy यहां है, लेकिन थोड़ी सिस्टक वाली energy है, ये आपके तरफ बहुत जल बढ़ना चाहते हैं dear, ये planning कर रहे हैं, ठीक है dear, आपको हो सकता कि छोटी मोटे gift भी दे dear, gift की भी planning हो सकती है, आपको मनाने की planning हो सकती है, क्योंकि इनकी नीम तो ऊड़ी हुई आपको खोना नहीं चाहते हैं dear, ठीक है, लेकिन कुछ न कुछ ये planning करते हुए दिखाई दे रहे हैं dear, तो चलिए dear, ये वीडियो आपको कैसी लगी, ठीक है, ये past और present की energy थी, ठीक है dear, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है, तो प्लिज लाइक, share, comment किजेगा, चैनल को सब्सक्राइब किजेगा, बेल आइकन जरूर दबाईएगा dear, so God bless you and thank you.